हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में तो इसमें आज हम आपको बताने वाले हैं जोडो का दर्द या फिर गठिया का दर्द जिसको भी ये परिशानी हो जाती है उसको उठने बैटने में काफी परिशानिया आने लगती है एकदम बैट जाते हैं तो एकदम से उठ नहीं पाते हैं बहुत जादा तकलीफ होती है उनके तो आज आप इस नुस्खे का देख करके इस वीडियो को देखने के बाद में जब इस नुस्खे का इस्तिमाल करेंगे तो आपको सिर्फ 10 मिनट में तुरंत राहत मिलेगी आपके जोडो का दर्द ठीक हो जाएगा गठिया का दर्द कैसा भी हो ठीक हो जाएगा तो आईए शुरू करते हैं इस रेमेडि को बनाना जिसके लिए आपको इसमें क्या-क्या लेना है वो सारी चीज़ें आपको बता देते हैं आपको इसमें लेना होगी ये खाली कटोरी फिर थोड़ा सा आपको इसमें लेना है सेंधा नमक जिसको हम पिंक साल्ट बोलते हैं ये आपको किसी भी फंतारी के यहां पर बड़ी ही आसानी से मिल जाएगा ये बहुत ही जादा लाबकारी होता है जोडो के दर्द को गठिया के दर्द को ठीक करने के लिए उसके बाद में हमारे घर में जो लॉंग होते हैं मुझूद आपको वो लॉंग लेने हैं फूल वाले दो लॉंग लेकर के आपको इनको कूट कर इनका बना लेना है चूरन तो इस तरीके से मैं इसको कूट लेती हूँ अगर आपके पास इसका चूरन है तो आप वो भी इस्तिमाल कर सकते हैं तो देखिए ये इस तरीके से हमने निकाल लिया है इसको भी हम इसमें डाल लेते हैं अब इसके बाद में आपको इसमें लेना होगा प्योर सरसो का तेल जो आपके घर में खाने में इस्तिमाल होता है प्योर सरसो का तेल हो तो आपको आदा चम्मच लेना है प्योर सरसो का त यह देखिए और इसको हम इसमें डाल करके अब अच्छी तरह से इसको mix कर लेंगे यह देखिए अब आपको mix इसको तब तक करना है जब तक की इसका नमक जो है तेल में अच्छे से mix न हो जाए तेल का color भी change हो जाएगा जब नमक इसमें mix होगा नमक हमने सेंधा लिया है आप इसमें सेंधा नमक का ही इस्तिमाल करें साधा नमक बिल्कुल ना ले तो ये देखिए इस तरीके से हमाई दबाई बन करके तयार हो चुकी है आपको इसको लगाना कैसे है चलिए वो भी देख लेते हैं दोस्तो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा वीडियो को लाइक कीजिए साथ ही दोस्तो और मुझी कमेंट करना है बिलकुल न भूलें इस मुस्की का इस्तिमाल करने के बाद आपको फायदा जरूर होगा तो हमने ये बना लिया है आपको इस तरीके से लेना है रोजाना रात को सोने से पहले आप इसको अपने घुटनों पर यानिके जोडों के दर्द में इस तरीके से स्टेल से मसाज करनी है आपको पांच मिनट पांच मिनट मसाज करने के बाद आप इसको ऐसे ही पूरी रात के लिए छोड़ दीजिए आप देखेंगे आपके जोड़ों का दर्द और घठिया का दर्द जो है वो तुरंत आपको आराम मिलेगा उसमें 10 मिनट में तो दोस्तों कैसा लगा आपको हमारे ये वीडियो हमीं जरूर बताइएगा मिलते हैं नई वीडियो में